Hello guys, welcome back to the channel FOCUS ON STUDY। जैसा कि आप सभी को पता है कि हमने मेनली DELHI POLICE को फोकस में रखते हुए हमने कंप्यूटर टॉपिक्स स्टार्ट करा दिए हैं, ठीक है। लास्ट वीडियो में हमने इनपुट और आउटपुट डिवाइसेस कंप्लीट कर दिए थे। आज हम शुरू करते हैं CPU CENTRAL PROCESSING UNIT, ठीक है। CPU होता है हमारा CENTRAL PROCESSING UNIT. और CENTRAL PROCESSING UNIT also called a central processor. It is the electronic circuitry within a computer that executes instructions that make up a computer program. ठीक है, बेसिकली डेफिनेशन क्या कहती है, ये आपका जो मेन पार्ट होता है एक किसी भी एक कंप्यूटर का, जो भी आप इंस्ट्रक्शंस देते हो वो इनपुट के थ्रू कंप्यूटर को मिल जाती हैं। उसके बाद जो भी उन पे प्रोसेस होना होता है, जो भी उस पर काम होना होता है, वो हमारा क्या करता है, CPU करता है, CENTRAL PROCESSING UNIT करता है, ठीक है। उसके बाद जैसे वो अपना रिजल्ट परफॉर्म करता है, जैसे आपने कुछ काम दिया है वो जैसे उसका परफॉर्म करता है और उस वो एक आउटपुट मिल जाती है उसे, वो उसे आउटपुट डिवाइस के थ्रू आपको शो कर देता है, आपको दे देता है, ठीक है। ये एक मेन पार्ट होता है हमेशा कंप्यूटर का। इसके कुछ पार्ट्स होते हैं, कौन से कौन से पार्ट्स हैं इसका, एक तो है रजिस्टर, उसके बाद है ALU। ALU क्या कहते हैं, अर्थमेटिक एंड लॉजिकल यूनिट, ठीक है। ये इसका फुल फॉर्म होता है। ये जो फुल फॉर्म्स हैं ये आपको याद रखनी पड़ेंगी, ठीक है। ऐसे डायरेक्ट क्वेश्चंस आ जाते हैं, जैसे CPU का फुल फॉर्म पूछ सकता है वो क्वेश्चन में, ALU का फुल फॉर्म पूछ सकता है क्वेश्चन में, ठीक है। तीसरा पार्ट है हमारा CU। CU क्या होता है, सेंट्रल यूनिट, ठीक है। उसके बाद आती है मेमोरी। मेमोरी के भी अलग अलग पार्ट्स होते हैं, ये आपको डिटेल में बताता हूँ, ठीक है। अब आते हैं हम पार्ट्स ऑफ CPU, ठीक है। CPU CENTRAL PROCESSING UNIT, इसे हार्ट ऑफ कंप्यूटर भी कहा जाता है। तो पहला पार्ट है उसका रजिस्टर, ठीक है। It is used for high speed. कोई भी मतलब ऑपरेशन है वो स्पीड से परफॉर्म करना है, उसके लिए यूज किया जाता है हमारा रजिस्टर, ठीक है। ये क्या करता है, hold the address of the data, ठीक है। जो भी डाटा गिवन होता है कंप्यूटर का, उसका जो एड्रेस होता है कंप्यूटर में, उसका जो एड्रेस होता है उसको होल्ड करता है हमारा रजिस्टर, ठीक है। उसके बाद होल्ड द इंस्ट्रक्शंस, जो कोई भी, जो भी आपको काम परफॉर्म कराना है उस पर जो उसकी इंस्ट्रक्शंस होती हैं उसको होल्ड करके रखता है हमारा रजिस्टर, ठीक है। उसके बाद आते हैं ALU पे। ALU क्या है, अर्थमेटिक एंड लॉजिकल यूनिट, ठीक है। इसके कुछ ऑपरेशंस होते हैं, जैसे पहला ऑपरेशन है इसका अर्थमेटिक ऑपरेशन, अंक गणितीय, ठीक है। प्लस माइनस मल्टीप्लिकेशन डिवीजन, जो कोई भी आपके मैथमेटिकल जो ऑपरेशंस होते हैं वो परफॉर्म करते हैं अर्थमेटिक ऑपरेशन उसके अंडर आते हैं और परफॉर्म क्या करता है, ALU करता है उसे, ठीक है। उसके बाद कंपैरिजन ऑपरेशन, जैसे कि आपके greater than, less than, greater than equal, greater than less than, equal to आ गया, ये जो सारे कंपैरिजन वाले जो कोई भी ऑपरेशंस हैं ये भी परफॉर्म करता है हमारा ALU, arithmetical and logical unit. उसके बाद लॉजिकल ऑपरेशंस, लॉजिकल ऑपरेशन जैसे कि एंड, not और आपने लॉजिक गेट्स पढ़े होंगे कभी, ठीक है। जो उस तरह के भी जो ऑपरेशन होता है जो परफॉर्म करता है वो भी हमारा ALU करता है, ठीक है। उसके बाद आते हैं हम सेंट्रल यूनिट पे। सेंट्रल यूनिट की क्या डेफिनेशन होती है? All the micro operation performed in CPU is controlled by central unit. Central unit basically वो चीज़ होती है जो भी माइक्रो ऑपरेशंस होते हैं कंप्यूटर के अंदर, जो छोटे ऑपरेशंस होते हैं कंप्यूटर के अंदर, वे सब कंट्रोल करता है सेंट्रल यूनिट। मतलब कि जो कि आपके इंस्ट्रक्शंस हैं, ठीक है, उन इंस्ट्रक्शंस को किस तरह से अप्लाई करना है, ठीक है, या उनको कंट्रोल करना है, वो सारे काम कौन सा करता है आपका? सीयू करता है। सीयू क्या है? सेंट्रल यूनिट है, इसीलिए इसे हेड ऑफ द डिपार्टमेंट भी कहते हैं हम लोग, ठीक है। अब चौथा पार्ट है CPU का, मेमोरी, ठीक है। मेमोरी भी अलग अलग टाइप्स की होती हैं। एक होती है प्राइमरी और मेन मेमोरी, ठीक है। एक होती है सेकेंडरी, एक्सटर्नल या परमानेंट, कुछ भी कह सकते हो, सेकेंडरी मेमोरी कह सकते हो, एक्सटर्नल मेमोरी कह सकते हो या परमानेंट मेमोरी कह सकते हो। पहले से देखते हैं, it holds the data permanently, मतलब इसमें जो डाटा होता है वो एक परमानेंटली सेव हो जाता है। जैसे कि एग्जांपल इसके floppy disk, hard disk, CD, DVD, ठीक है। ये इसमें ऐसा है कि आप कोई भी डाटा का स्टोर करते हो तो एक बार उसको आप स्टोर कर दोगे तो उसमें आप दोबारा चेंजेस नहीं कर सकते, ठीक है। अगर आपको कोई डाटा स्टोर करना है तो आपको दूसरी सीडी लेनी पड़ेगी, उस सेम सीडी में आप दोबारा डाटा जो है वो राइट नहीं कर सकते हो, ठीक है। ये होती है प्राइमरी मेमोरी। इसका क्या डायरेक्टली एक्सेस होता है CPU के द्वारा, मतलब कि CPU डायरेक्टली एक्सेस कर सकता है इस मेमोरी पे। ये भी दो तरह की होती हैं, एक होती है हमारी रैम और दूसरी होती है हमारी रोम। रैम क्या है? रैंडम एक्सेस मेमोरी, और रोम है हमारी रीड ओनली मेमोरी। ये क्या है, हम रीड एंड राइट कर सकते हैं, मतलब कि ये उस तरह की मेमोरी है जो जैसे ही कंप्यूटर को आपको इंस्ट्रक्शन देते हो वो डायरेक्ट इसके अंदर स्टोर होता है। इसमें जो मेमोरी होती है उसको आप बार बार पढ़ सकते हो या उसमें आप कुछ चेंजेस करना चाहो तो वो चेंजेस भी कर सकते हो, ठीक है। वो मेमोरी होती है हमारी रैम। इसका नेचर कैसा होता है? वॉलेटाइल। उसके बाद आती है रोम, रीड ओनली मेमोरी। ये क्या होती है, जैसे आप जब आपका कंप्यूटर बनता है तो ये उसी टाइम पे फिक्स कर दी जाती है, ठीक है। इसमें जो डाटा होता है उसको आप सिर्फ पढ़ सकते हो, रीड कर सकते हो, लेकिन उसमें अगर कुछ चेंजेस करना चाहो आप तो आप नहीं कर सकते हो, ठीक है। इसका नेचर होता है नॉन वॉलेटाइल, जैसे कि लिखा हुआ है ना रीड ओनली मेमोरी, वैसे इसको सिर्फ आप रीड कर सकते हो, ओके। इसके बाद आती हैं टाइप्स ऑफ रैम। रैम यानी रैंडम एक्सेस मेमोरी, ठीक है। दो तरह की होती हैं, एक होती है एस रैम और एक होती है डी रैम। एस रैम का फुल फॉर्म होता है स्टैटिक रैंडम एक्सेस मेमोरी, इसका होता है डायनेमिक रैंडम एक्सेस मेमोरी, ठीक है। इन दोनों में क्या डिफरेंस है? एस रैम क्या है जो वो फास्टर होती है डी रैम से, ठीक है। एस रैम ज़्यादा स्पीड से वर्क करती है डी रैम के कंपैरिजन में। उसके बाद एस रैम कॉस्टली होती है, जो ज़्यादा अच्छे से काम करता है वो चीज़ महंगी होती है, तो एस रैम महंगी होती है डी रैम से, ठीक है। उसके बाद आते हैं हम टाइप्स ऑफ रोम पे, रीड ओनली मेमोरी।
इसके कौन से टाइप होती है? एक होती है इसकी पी रोम, प्रो, प्रोग्रामेबल रोम, ठीक है। इसमें क्या होता है, जो आप प्रोग्राम एक बार फीड कर देते हो आप उसे दोबारा इरेज नहीं कर सकते हो, उसे आप दोबारा छू नहीं सकते हो, उसमें कुछ चेंजेस नहीं कर सकते हो, ठीक है। दूसरी होती है हमारी ई पी रोम। ये क्या होती है? इरेजेबल प्रोग्रामेबल रोम, मतलब कि आप इसमें जो भी प्रोग्राम है उसे आप एक बार इरेज कर सकते हो, ठीक है। प्रोग्राम करने के बाद इरेज भी कर सकते हो, उसमें चेंजेस कर सकते हो। उसके बाद होती है डबल ई पी रोम। ये क्या होती है? इलेक्ट्रिकली इरेजेबल प्रोग्रामेबल रोम, मतलब कि उसमें जो भी प्रोग्राम, जो भी डाटा सेव होता है वो आप इलेक्ट्रिकली इरेज कर सकते हो, ठीक है, उसे प्रोग्राम कर सकते हो। इसमें क्या है, इरेज कैसे करोगे, इसमें ई पी रोम में कैसे इरेज करोगे? With the help of UV rays, ठीक है। यूवी रेज की मदद से आप उसमें जो डाटा है उसे आप रिमूव कर सकते हो, ठीक है। इसमें, इसमें आप इलेक्ट्रिसिटी की मदद से, इलेक्ट्रिसिटी की वजह से आप उसमें जो कुछ भी डाटा है उसे आप रिमूव कर सकते हो, ठीक है। ये दोनों के टाइप्स थे। इसके बाद आते हैं हम यूनिट ऑफ मेमोरी पे, ठीक है। बिट, बिट यानी जीरो और वन, मतलब कि ये आपकी कोई एक लैंग्वेज होती है जिसमें आप जो कंप्यूटर होता है वो उसको आपके जो गिवन डाटा है जो आप इनपुट देते हो कंप्यूटर को उसको रीड करता है, ठीक है। जीरो और वन की फॉर्म में करता है वो, ठीक है। All the information are stored in computer in binary number, digital number, machine language, ठीक है। इन तरह से जो कंप्यूटर में आप डाटा स्टोर करते हो, बाइनरी नंबर, डिजिटल नंबर और मशीन लैंग्वेज में, ठीक है। उसके बाद यूनिट्स होती हैं मेमोरी को नापने की, ठीक है। जो आपकी जो, जो हर एक कंप्यूटर की अलग-अलग अपनी मेमोरी होती है उसको नापने की एक यूनिट होती है। जैसे कि आप रास्ता नापते हो, डिस्टेंस नापने की यूनिट होती है किलोमीटर, मीटर, ठीक है। ये इस तरह की मेमोरी की यूनिट होती है। ये क्या होती है? Four bits, four bits equal to होता है एक निबल, एट बिट्स होता है एक बाइट के इक्वल। उसके बाद अगर एक हज़ार चौबीस बाइट इकट्ठी होती है तो वो बनती है एक के बी, के बी यानी किलो बाइट। उसके बाद एक हज़ार चौबीस के बी, के बी मिल जाए तो वो बनती है एक एम बी यानी कि मेगाबाइट। ये सारी यूनिट्स होती हैं, ठीक है। उसके बाद एक हज़ार चौबीस एम बी मिल जाए तो वो बनती है एक जी बी यानी गीगाबाइट। उसके बाद एक हज़ार चौबीस जी बी मिलेंगी तो बनेगा वन टी बी यानी टेराबाइट। ये सब आपको ध्यान रखना पड़ेगा। आपको क्वेश्चन में एम बी भी दे सकता है तो एम बी का फुल फॉर्म पूछ लेगा, इसे क्या कहते हैं, मेगाबाइट कहते हैं, गीगाबाइट कहते हैं, क्या कहते हैं, ठीक है। जीबी का पूछ लेगा, ये भी आपसे क्वेश्चन में पूछा जा सकता है। उसके बाद आती है एक हज़ार चौबीस T B, T B equal to बनता है एक पी बी के यानी पेटाबाइट। उसके बाद एक हज़ार चौबीस पी बी मिलते हैं तो बनता है एक ई बी यानी एक्साबाइट।
उसके बाद एक हज़ार चौबीस एक्साबाइट मिलेंगे तो बनेगा वन जेड बी यानी कि जेल्टा बाइट। उसके बाद एक हज़ार चौबीस जेड बी मिलेंगे तो बनेगा एक वाई बी। वाई बी क्या होता है? योन्टा बाइट। उसके बाद एक हज़ार चौबीस वाई बी मिलते हैं तो बनता है एक बी बी यानी ब्रोंटा बाइट। और उसके बाद अगर एक हज़ार चौबीस बी बी मिलेंगे तो वो बनेगा वन जी बी यानी जीकॉब बाइट। ठीक है, इस जी बी में और इस जी बी में फर्क है। ठीक है, वो आपको क्वेश्चन के अकॉर्डिंग देखना पड़ेगा। उसके बाद इस तरह के इसमें और किस तरह के क्वेश्चन आ सकते हैं, जैसे कि आपको जीबी गिवन है, एक जीबी गिवन है, आपसे पूछ लेगा उसमें केबी कितने होते हैं, एक जीबी में कितने केबी होंगी। यानी यहाँ से देखो एक हज़ार चौबीस केबी मिलते हैं तो एक एमबी बनता है, और एक हज़ार एम बी, एक हज़ार चौबीस एम बी मिलेंगे तो वन जीबी बनेगा। तो आपको यहाँ से यहाँ आना पड़ेगा। ठीक है, आपको पता होना चाहिए कि किसको किससे मल्टीप्लाई करने के बाद एक जीबी की वैल्यू आएगी केबी में, केबी के फॉर्म में। ठीक है, ये कन्वर्जन से आपसे पूछ सकता है वो क्वेश्चन में। चलिए, अभी तक पढ़ रहे थे हम प्राइमरी मेमोरी, अब ये है सेकेंडरी मेमोरी के पार्ट्स। ठीक है, किस तरह की सेकेंडरी मेमोरी होती है। पहली होती है मैग्नेटिक स्टोरेज। इसके एग्जाम्पल होते हैं जैसे हार्ड डिस्क, फ्लॉपी डिस्क और मैग्नेटिक टेप। लेकिन इनकी एक लिमिटेशन होती है, जैसे कि इसमें वन टीबी तक की स्टोरेज कैपेसिटी होती है। ठीक है, इससे ज़्यादा कैपेसिटी की ये नहीं हो सकती। उसके बाद आती है एक ऑप्टिकल स्टोरेज। इसके एग्जांपल्स हैं सीडी, सीडी यानी कॉम्पैक्ट डिस्क, ये 640 एमबी से 700 एमबी तक का डाटा स्टोर कर सकती है। ठीक है, ये एमबी मेगाबाइट, इसलिए मैंने यूनिट्स बताई थी, इसमें कैलकुलेट की जाती है मेमोरी। उसके बाद आती है डीवीडी, डीवीडी यानी डिजिटल वीडियो डिस्क। उसके बाद आती है ब्लू रे डिस्क। ठीक है, ये भी 2.5 जीबी तक का डाटा स्टोर कर सकती है। उसके बाद आती है सेकेंडरी मेमोरी हमारी किस टाइप की, सॉलिड स्टेट। सॉलिड स्टेट जैसे कि पेन ड्राइव, मेमोरी कार्ड, ठीक है, इनकी भी लिमिटेशंस होती हैं, एक लिमिटेड अमाउंट तक आप उसमें डाटा स्टोर कर सकते हो। मेमोरी कार्ड जैसे आपके फ़ोन है, वन टीबी तक का सपोर्ट करते हैं मेमोरी कार्ड, लेकिन एक टीबी का मेमोरी कार्ड नहीं आता अभी तक। ठीक है, चलिए हमारा जो CPU था CENTRAL PROCESSING UNIT, वो यहीं पे कंप्लीट होता है। ठीक है, अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और शेयर करें। Thank you.